नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUCCESS KEY92 में। दोस्तों, बहुत ही खुशखबरी के साथ जो है सो आज का वीडियो लेकर के आए हैं। खुशखबरी यह है कि लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के लिए, जिसका जो है लगभग लगभग आप समझ लीजिए कि प्रक्रियाएं पूर्ण हो चुकी है। जो वित्त विभाग है, वित्त विभाग से सहमति का इंतजार हो रहा था, वित्त विभाग सहमति दे दे दी है और वो फाइल शिक्षा विभाग तक वापस लौट गई है। यानी ये पंद्रह प्रतिशत जो वृद्धि है वो मूल वेतन में होने वाला है और ये सभी शिक्षकों के लिए हर्ष की बात है, ठीक है। तो ये पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के साथ ही बहुत ही जल्द शिक्षा विभाग अब लेटर जारी करेगा और किस प्रकार से जो है ये सर्विस बुक को अपडेट करना है उसके बारे में भी गाइडलाइन प्राप्त हो जाएगा। तो अब देखिए कितना जल्द शिक्षा विभाग ये इस कार्य को पूरा कर लेती है, इस पर जो है सो हम लोगों की निगाहें टिकी रहेगी। लेकिन ये पंद्रह प्रतिशत जो वित्त विभाग वित्त विभाग का रट लगा हुआ था कि वित्त वित्त विभाग से पास होते ही हम लोग कार्य को आगे बढ़ाएंगे, तो अब ये, ये जो है सो झंझट खत्म हो चुका है। और सबसे बड़ी खुशखबरी यह है दोस्तों, ये जो प्रस्ताव पर मोहर लग गया है ये 1 अप्रैल 2021 से ही आपको जोड़ करके दिया जाएगा, यानी कि एरियर मिलेगा। तो अब टेंशन लेने की बात नहीं है। जो बीच-बीच में ये बातें आ रही थी कि इसको दिसंबर से जोड़ के दिया जाएगा, नवंबर से जोड़ के दिया जाएगा, अक्टूबर से, इस प्रकार की कोई बातें जो आ रही थी उसको सीधा-सीधा आप सिरे से ख-, मतलब खारिज कर दीजिए और ये आपको 1 अप्रैल 2021 से ही जोड़ करके मिलने वाला है। जो कि देखिए 1 अप्रैल 2021 से वेतन का जब ये आपको अपडेट हो जाएगा सर्विस बुक, उसके बाद से ही मिलेगा पूरी की पूरी सर्विस बुक में आपको ये पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद आपको जो भी वेतन संरचना बनेगा उस पर जो है सो फिर जिला में, अ, उसका जो भी, अ, सॉफ्टवेयर पर अपडेट करना होता है सारे करने के बाद ही आपको पेमेंट मिलेगा। लेकिन ये 1 अप्रैल 2021 से जो एरियर जोड़ने की बात हो रही है ये बहुत ही अच्छी खबर है, ठीक है। तो आज के लिए ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। साथियों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि शिक्षा विभाग से जितने भी खबर आएंगे वो आपको हम सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे। देखिए एक बात और है कि बारह नवंबर, 12 नवंबर को जो विद्यालय में किस प्रकार से जो, अ, असेसमेंट होने वाला है, जिसमें देखिए सभी विद्यालयों के लिए जितने भी विद्यालय नामित किए गए हैं सभी विद्यालयों के लिए जो नेशनल अचीवमेंट सर्वे है इसके तहत जो है सो लोगों को नामित किया गया है, वो आदमी उन, उनको जो है सो क्या-क्या करना है इसके बारे में भी आपको हम आगे जानकारी दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए ये खबर जान लेते हैं थोड़ा विस्तार से कि शिक्षा विभाग के जो, अ, ये प्रस्ताव थे उस पर मुहर लग गया है। फाइनेंस डिपार्टमेंट यानी वित्त, वित्त विभाग से जो है ये फाइल लौट गई है। वित्त विभाग के परामर्श के आलोक में ये जो है सो कार्रवाई शुरू हो चुकी है। अब यहाँ पर देखने वाली ये बातें हैं, देख लीजिए जरा ध्यान से। ये देखिए आज का ये सबसे ज़्यादा गुड न्यूज़ है, इसमें स्पष्ट रूप से देखिए दिया गया है, क्या दिया गया है देखिए जरा, साढ़े तीन लाख शिक्षकों को मिलेगा बढ़ा हुआ वेतन। ये कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये स्पष्ट रूप से यहाँ पर देखिए ये देखिए दि-, दिखा रहा है कि नहीं कि शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर मुहर लग चुका है, फाइनेंस डिपार्टमेंट से ये लौट चुकी है। राज्य के प्राथमिक विद्यालयों में विद्यालयों से जो लेकर उच्च माध्यमिक विद्यालयों के पंचायती राज एवं नगर निकायों के तकरीबन साढ़े तीन लाख जो शिक्षक और पुस्तकालय अध्यक्ष हैं, उसके मूल वेतन में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि की बात चल रही है, यानी रास्ता साफ हो चुका है। ये पंद्रह प्रतिशत वृद्धि का लाभ जो है ये सभी प्रकार के सभी कोटि के शिक्षक और पुस्तकालय अध्यक्ष को मिलेगा, जो कि एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से ही मिलेगा, ठीक है। इससे संबंधित जो शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर जो है वित्त विभाग की मुहर लग चुकी है। वित्त विभाग के सूत्रों के मुताबिक इससे संबंधित संचिका जो है शिक्षा विभाग को भेजी जा चुकी है, ठीक है। तो ये है देखिए बहुत ही अच्छी खबर थी। पूरी डिटेल्स में अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ भी इसको भी देख लीजिए थोड़ा सा। यह स्पष्ट रूप से कहता है कि पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि करने का निर्णय लिया गया था, जो कि पिछले वर्ष 2020 में ही ये लिया गया था, ठीक है। जो माननीय मुख्यमंत्री जी जो ये रैली कर रहे थे जो चुनाव का, उसी समय जो है सो उन्होंने कहा था कि हम पंद्रह प्रतिशत का वृद्धि करेंगे। राज्य सरकार की योजना थी कि पंचायती राज संस्थानों एवं नगर निकाय संस्थानों के अंतर्गत शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों के वेतन में वित्तीय वर्ष जो है 2020 से 21 में ही वृद्धि की जाए, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो है सो ये संकट आ गया था, नहीं हो पाया था। वर्तमान में पंचायती राज जो है ये आपको स्पष्ट रूप से देख लीजिए, कोविड नाइन्टीन के कारण जो है सो ये संकट तो जरूर आई थी, लेकिन ये जो है सो आपको शिक्षकों एवं सबको साढ़े तीन लाख को एक अप्रैल 2021 को ही मूल वेतन से ये वृद्धि करने का जो है सो ये बात हो रही है। उन्नीस सौ पचास करोड़ ये सब जो बातें दी गई है उसको छोड़ दीजिए। ये जो है दो हज़ार पंद्रह में बीस प्रतिशत वृद्धि हुआ था और ये दो हज़ार इक्कीस छः साल के बाद देख लीजिए पुनः जो है सो ये आपको वृद्धि जो है सो फिर से मिल रहा है, ठीक है। सत्रह प्रतिशत की वृद्धि और वर्तमान में जो है सो पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि, इस तरह से यानी तीसरी वृद्धि है संभवतः। देख लीजिए बीस परसेंट, फिर सत्रह परसेंट और अभी जो है सो पंद्रह परसेंट। तो खैर छोड़िए, इन सब बातों को हमें ध्यान में नहीं रखना है, इन सब चीज़ों से हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें मतलब आपको क्या चाहिए तो ये पंद्रह प्रतिशत बढ़ा हुआ वेतन ये आपको एक अप्रैल से ही मिलेगा, दो हज़ार इक्कीस से ही जोड़ करके मिलेगा। और आपको सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो मिलेगा उसमें आपको एरियर जोड़ करके मिलेगा। चलिए आगे देखिए, ये जो तीसरी, पांचवी, आठवीं और दसवीं के बच्चों का जो असेसमेंट होने वाला है, जो राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे को लेकर के जो केंद्र सरकार का दिशा निर्देश है उसके तहत जो लोगों को लगाया गया है इस कार्य में, उसमें देखिए कि छत्तीस राज्य में टोटल जो है सो सात सौ तैंतीस जिले को चिन्हित किया गया है। उसमें एक लाख चौबीस हज़ार जो है स्कूलों को चिन्हित किया गया है। और बारह नवंबर को ये जो है सो तीसरी कक्षा, पाँचवीं कक्षा, आठवीं कक्षा और दसवीं कक्षा के बच्चों का असेसमेंट किया जाएगा। अब साथियों यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये जो असेसमेंट होगा वो तीसरी, पांचवी, आठवीं एवं दसवीं के बच्चों का होगा। ये 2022 से नई शिक्षा नीति जो लागू हो रही है दोस्तों, लागू तो 2020 से ही है, लेकिन पूरी की पूरी जो है सो कार्य करेगी 2022 से, यानी कि जो उसको कहिए धरा पर उतर रही है 2022 से, ठीक है। तो इसके इसी को देखते हुए ये सब कार्य को किया जा रहा है, ठीक है। इस, इसको लेकर के देखिए दिया हुआ है कि केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के राज्यों के मुख्य सचिव एवं केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासित सहित जो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान परिषद, केंद्रीय विद्यालय संगठन एवं नवोदय विद्यालय संगठन को निर्देश दिया है। निर्देश में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के लिए राज्यों को राज्यों को राज्य स्तर एवं जिला स्तर पर नोडल अफसर तैनात करने को कहा गया है। यानी कि देखिए राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर नोडल अफसर तैयार होंगे, वो सारे जो है सो इसका निगरानी करेंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग की सचिव अनीता करवल के मुताबिक राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के लिए चिन्हित केंद्रों में केंद्र एवं राज्य सरकारों के स्कूल वित्तीय सहायता प्राप्त स्कूल एवं प्राइवेट स्कूल शामिल हैं। यानी सभी स्कूल को, प्राइवेट स्कूल को भी जिसको वित्तीय मदद दी जा रही है उसको भी, और साथ ही साथ सरकारी विद्यालय तो है। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण 2020 में ही होना था, वही बात हमने बताया ना कि नई शिक्षा नीति 2020 में ही होना था, लेकिन ये 2022 में हो, ये 2021 में हो रही है। लेकिन कोरोना महामारी की वजह से इस, इसमें जो है सो जो भी मतलब विलंब हो रही है सब कुछ में कहीं ना कहीं कोरोना जो है सो समझ लीजिए कि हावी है। इधर केंद्र निर्देशित केंद्र के निर्देश के अनुरूप जो है बिहार में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण की तैयारी पूरी है। राज्य के पाँच हज़ार सात सौ सत्ताईस स्कूल राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण में शामिल होंगे। चिन्हित स्कूलों में तैयारियों को लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पहले निर्देश जारी किए जा चुके हैं। इसके मुताबिक जो है सो उस दिन स्कूल निश्चित रूप से ससमय खुलेंगे, खुले रहेंगे। शिक्षक, छात्र एवं कर्मचारी ससमय उपस्थित रहेंगे। स्कूल साफ सुथरा रहेगा एवं सुव्यवस्थित रहेगा। जिन वर्ग कक्षों में सर्वेक्षण कार्य का किया जाएगा वह बड़ा, हवादार एवं रोशनी युक्त होना चाहिए। देखिए इन सब चीज़ों पर ध्यान रखना होगा, खा, खास करके शिक्षकों को और सा, साथ ही साथ जो प्रधान होंगे, जिस रूम में, जिस कक्षा में जाकर के ये सर्वेक्षण का कार्यक्रम चलेगा उस रूम को थोड़ा सा वो साफ़ सुथरा ज़्यादा बेहतर होनी चाहिए, थोड़ी सी वो हवादार जगह पर हवादार वाली होनी चाहिए, ठीक है। बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए, बल्ब पंखे लगी होनी चाहिए, वर्ग कक्ष में स्वच्छ वातावरण यानी स्वच्छ पेयजल, साफ सुथरा शौचालय भी दिखना चाहिए और अतिरिक्त पेन पेंसिल की व्यवस्था होनी चाहिए ताकि आवश्यकता होने पर विद्यार्थियों को अविलंब उपलब्ध कराया जा सके। पेन पेंसिल भी थोड़ा सा उपलब्ध कराना होगा कि चूँकि बच्चे सब कुछ तो लेकर के आ नहीं पाते हैं तो उनके लिए जो है सो शिक्षकों को ही मतलब इनकी तैयारी करनी होगी। साथ ही साथ उनके जो एचएम होंगे, उनके जो प्रधान होंगे, उनको भी इन चीज़ों पर ध्यान रखना होगा। देखिए विद्यार्थियों को उपलब्ध कराना, इसके साथ ही और कई निर्देश जारी किए गए हैं। इसके लिए इसके साथ ही मतलब जिले के नोडल अफसर तैनात किए गए हैं। राष्ट्रीय सर्वेक्षण जो है एक सौ छियानवे स्कूल चिन्हित हैं पटना की, ये पटना की बात हो रही है, ठीक है, जिसमें अड़सठ प्राइवेट भी है, तो यानी प्राइवेट को भी लिया गया है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है, देख लीजिए। ये सर, इस सर्वेक्षण के आधार पर जो है सो किस प्रकार से नई शिक्षा नीति को लागू किया जाए, यानी कि धरातल पर उतारा जाए, ठीक है, इस पर जो है सो ये कार्य किया जा रहा है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के कहिए तो शिक्षा में बेहतरी के लिए सरकार चाह रही है कि कुछ बेहतर व्यवस्था बने, शिक्षा में मतलब कुछ समझ लीजिए कि बेहतर जो है सो क्रांति आए, परिवर्तन आए, जिससे जो विद्यार्थी हैं वो सिर्फ मशीनी मशीनी पढ़ाई करके तैयार ना हो, ठीक है, उनमें एक अलग व्यवहार कुशल, एक अलग वातावरण, अलग जो है सो सब जगह यानी हर जगहों पर जा कर के उनको एडजस्ट करने की तरीका जो है सो आनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए यही सब बातें हैं मूल। तो चलिए दोस्तों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए। चलिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।